क्यों भोजपुरी स्टार्स की पतनिया एक दूसरे की फ्रेंड नहीं होत या एक दूसरे के साथ कमफर्ट जोन शेयर नहीं करती तो चलिए आज हमारी ये रिपोर्ट देखिए और आपको पता चल जाएगा कि क्यों ऐसा होता है वैसे तो इस से अपोसिट बॉलिवूड में आप अगर देखेंगे सुपर स्टार्स की पतनिया एक दूसरे की बेस फ्रेंड होती है लिहाजा शारुख खान की पतनी गौरी खान को देख लिजिए और रितिक रोशन की एक्स वाइब सुजैन खान को देख लिजिए ये दोनों बेस फ्रेंड है वहीं दूसरी तरफ संजै कपूर की पतनी महीब कपूर को देख लिजिए और चंकी पांडे की पतनी भावना पांडे को देख लिजिए दोनों एक दूसरे की best friend है और भी कई stars wife है जो एक दूसरे की best friend है लेकिन भोचपुरी जगत में इससे opposite है stars wife एक दूसरे को देखना तक पसंद नहीं करती तो comfort zone की बात ही अलग है इसके पीछे reason ये दिये जाते है क्योंकि superstars में इतनी class होती है जैसे कि पवन सिंग, दिनेस लाल यादो, निरहुआ, खेसारी लाल यादो, जैसे बड़े stars में आप से कलह इतनी जाता है कि इनकी पत्नियां आपस में कभी comfort zone share ही नहीं करती comfort zone तो छोड़िये एक दूसरे के घर भी आते जाते नहीं हैं वैसे भोचपुरी stars की पत्निया पार्टी लाइम लाइट से काफी दूर रहती हैं पार्टी और मीडिया लाइम लाइट से दूर रहने के कारण ये comfort zone उन star swipes के बीच कभी नहीं आता इससे opposite बॉलिवूड stars की पत्निया बराबर शिर्कत करती हैं लाइम लाइट में भी रहती हैं और parties भी enjoy करती हैं साथ ही साथ अगर वो विदेश की छुट्टियों पे जाते हैं तो एक दूसरे के साथ जाते हैं जिसके वज़े से बॉलिवूड stars की पत्नियों में आप सी प्रेम रहता है बलकि इससे opposite बोचपुरी stars की पत्निया अपने घर को ही समभालने में रह जाती हैं पार्टी तो करना दूर की बात होती हैं इस वज़े से इन सारे stars की पत्नियों के बीच कभी कोई comfort zone या यूं कहल गलत नहीं होगा कि जिस तरह भोचपुरी stars एक दूसरे को देखना पसंद नहीं करते या यूं कहले कभी कभार parties में अगर एक दूसरे को ये stars मिल भी जाते हैं तो fake smile और fake मिलना ही होता है इनका और पीट पीछे ये सारे stars एक दूसरे की बुराई करने में भी पीछे नहीं ह रहती हैं और अपने घर में इतनी बीजी रहती हैं वो दोस्ती और पाड़ी अपने घर वालों के साथ ही कर लेती हैं बोचपुरी जगत की होट और मसालेदार वासिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिलकुल नहीं हुआ